नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों देखिए, ये हमारे पास जो है टेम्परेचर थर्मिस्टर है ये। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे किस तरीके से काम करता है, कैसे इसका यूज कर सकते हैं, इसको हम कहाँ कहाँ लगा सकते हैं। तो देखिए, ये जो थर्मिस्टर होता है ये मिलता है आपको टेम्परेचर के हिसाब से। अब देखिए, इसका जो टेम्परेचर है वो 120 है, यानी कि 120 का जो टेम्परेचर होगा 110 या 120 का होगा तो ये स्विच जो काम करेगा। अब ये काम करता कैसे है, और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, देखिए ये एसी का साइन बना हुआ है 250 वोल्ट 5 एम्पियर, यानी कि 5 एम्पियर का ये स्विच है। 250 वोल्ट जो है इसके यहाँ से स्विच से हम यूज कर सकते हैं, चाहे वो डीसी हो या एसी हो। डीसी वोल्ट ज़्यादातर तो हमारे पास ज़्यादा नहीं होती, तो हम इसलिए 100 वोल्ट तक इसमें डीसी वोल्ट यूज कर लेते हैं, और जो एसी वोल्ट होती है वो हमारी 250 के आसपास आती है, उसे यूज कर लेते हैं। और ज़्यादातर ये आपने दोस्तों एम्पलीफायर के अंदर भी देखे होंगे कि इसे जो है हीट सिंक पे लगा दिया जाता है। और यहाँ पर क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है, देखिए हमारे जो एम्पलीफायर में एक बड़े-बड़े फ़ैन लगे हुए होते हैं, अगर वो अचानक से ख़राब हो जाए तो यहाँ पर क्या होता है कि जो हीटिंग temperature sensor है ये हीट सिंक पे लगा हुआ रहता है, और जैसे ही हमारा जो बोर्ड है वो हीट होने लगता है, और हीट होने की वजह से वो कुछ टाइम पे ऐसा आता है कि temperature sensor जो है वहाँ पर आउटपुट देना बंद कर देता है और जो हमारा बोर्ड है वो ख़राब होने से बच जाता है। अब देखिए, ये है मेरे पास 120 का, लेकिन जो एम्पलीफायर में यूज होता है वो होता है साठ, साठ का, सत्तर का या अस्सी टेम्परेचर या नब्बे का, इतने तक होता है, इससे आगे नहीं होता। और ये 120 है तो ये यूज होता है दोस्तों जो हमारा गैस गीजर आता है उसके अंदर ये यूज होता है। अब देखिए इसका, इसको मैं आपको दिखाऊं कि ये काम कैसे करता है। देखिए यहाँ पर दो पिन लगी हुई है, अभी ये दोनों पिन जो है दोनों आपस में शॉर्ट है। ये देखिए मल्टीमीटर में दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए यहाँ पर जब मैं इसे चेक करता हूँ, ये देखिए अब ये दोनों पिन जो है आपस में शॉर्ट है। अब देखिए ये काम कैसे करेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए ये मेरे पास एक 12 वोल्ट का बैटरी है और ये देखिए एलईडी हमारा देखिए ग्लो हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर मैं इसको करता हूँ, एक जो है एक वायर को मैंने देखिए हटा दिया एलईडी का। अब एक पिन पे जो इसका एक पिन है वो मैं बैटरी साइड कर देता हूँ और एक पिन जो इधर लगा देता हूँ। तो देखिए अभी हमारा एलईडी ग्लो हो रहा है। इस स्विच पे से देखिए कनेक्शन कर रखे हैं, एलईडी ग्लो हो रही है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो इसको आयरन के ऊपर रख देता हूँ हीटिंग करने के लिए। देखिए इस तरीके से। अब देखिए मैंने आयरन के ऊपर रखा हुआ है इसको, तो जब इसका टेम्परेचर 110 से 120 जाएगा तो हमारा जो ये स्विच है काम करेगा। ये देखिए मैंने अभी आयरन के ऊपर रखा हुआ है। अभी देखिए धीरे धीरे जैसे ये गर्म होगा तो ये काम करेगा।
अब आप इसको देखते रहिए, मैं वीडियो को बिल्कुल भी एडिट नहीं करूँगा, जिस तरीके से ये काम करेगा उसी तरीके से मैं दिखाऊंगा यहाँ पर। ये देखिए, तो हमारा स्विच जो है 110 से 120 के ऊपर गया तो इनने लाइट को बंद कर दिया। अब जैसे ये टेम्परेचर डाउन होगा फिर हमारा एलईडी जो है ग्लो हो जाएगा। ये देखिए, जैसे ही टेम्परेचर डाउन हुआ फिर एलईडी ग्लो हो गया। अब मैं फिर आयरन को इस तरीके से देखिए यहाँ पर लगाऊंगा, फिर टेम्परेचर हीट होगा, फिर हमारा एलईडी बंद हो जाएगा। तो इससे क्या है, इसे हम किसी भी एम्पलीफायर में या किसी और भी प्रोजेक्ट के अंदर लगा सकते हैं, बहुत बढ़िया वर्क करेगा, कभी भी हमारा कंपोनेंट कोई ख़राब नहीं होगा। ये देखिए, जैसे ही टेम्परेचर डाउन होगा फिर हमारा एलईडी ग्लो हो जाएगा। तो इसको यूज कर सकते हैं आप दोस्तों। जो अपने एम्पलीफायर होते हैं वहाँ पर आप 60 का या 70 टेम्परेचर का एक हीटिंग sensor लगा सकते हैं और इसे हीट सिंक पे इस तरीके से अगर लगा देंगे तो यहाँ पर सिर्फ आपको क्या करना है, दो वायरों के ऊपर जो स्पीकर आउटपुट होता है उसका जो ग्राउंडिंग वाला पॉइंट है वो यहाँ पर यूज कर सकते हैं। ग्राउंडिंग वाला पॉइंट, एक इनपुट एक आउटपुट अगर इधर रख लेंगे तो उससे क्या होगा, जैसे आपका स्पीकर चल रहा है, बोर्ड एकदम ज़्यादा हीट हो रहा है और फैन भी नहीं चल रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, ये एकदम से स्पीकर पे आउटपुट देना बंद कर देगा और वहाँ पर जैसे ही स्पीकर पे आउट आउटपुट देना बंद होगा तो बोर्ड हमारा बंद हो जाएगा, तो वो एकदम से जैसे ही ठंडा होगा फिर दोबारा से चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों काम करता है। और आगे भी मैं इसका दोस्तों वीडियो बनाऊंगा कि एम्पलीफायर में आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो मेरे को दोस्तों एक बार कमेंट में ज़रूर बताना कि आप इसको एम्पलीफायर में देखना चाहते हैं या नहीं। तो अगर मेरे पास कमेंट आते हैं तो मैं इसको एम्पलीफायर में ही बताऊंगा कि आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी ये मेरे मेरे को जो है 120 टेम्परेचर का मिला है और जब कभी मैं एम्पलीफायर में अगर मेरे पास कमेंट आते हैं तो मैं यहाँ पर जो है सत्तर से अस्सी टेम्परेचर वाला sensor लेके आऊँगा। ये वाला जो हीटिंग temperature sensor है इसको लेके आऊँगा और फिर आपको वीडियो में दिखाऊँगा। तो लेकिन मेरे को कमेंट जरूर करना और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।